चिल्रेंस बाइबिल क्लब के साथ में जुरकार हिब्रू सीखने वाले आप सबी विश्वासियों को शालोन प्रभू येशु मसी की वन्शावली के द्वारा हम लोग हिब्रू में बोले जाने वाले शब्द और उनके अर्थ को सीख रहे हैं और आज की क्लास में आप देखेंगे कि प्रभू येशु की वन्शावली के अंतरगत दाउद के परिवार से जो लोग चले आ रहे थे ये सब राजा ही रहे लेकिन यहो याकीन के बाद में यह करी तूट जाती है आओ हम सीखें इबरानी भाशा आदम से इशु तक की वन्शावली के अंतरगत आज हम सीखने जा रहे हैं सात्मा भाग आमोन एक दुष्टर राजा था जो मनश्य का पुत्र था आमोन बाईस साल का था जब उसने शासन करना शुरू किया और उसकी हत्यास से पहले केवल दो साल के लिए राजा था जैसे उसके पिता मनश्य ने किया था वैसा ही उसने यहोग की दृष्टी में बुरा किया आमोन इस तरीके से लिखा जाता है आलेफ उसके नीचे आ की मातरा है में है वाओ के उपर बिंदू है मतलब ओ की मातरा हुई मतलब मो और फिर फाइनल नून है तो आ, मो और न और इसे इबरी में भी आमोन इस तरीके से उच्चारण किया जाता है आमोन शब्द का अर्थ होता है निर्मान करने वाला अगला राजा योशिया राजा आमोन का पुत्र यह था और राजा मनेशे का पोता था योशिया एक धर्म परायन राजा था और अपने पिता के हत्या के बाद आट साल की उम्र में अपना शासन करना आरम किया था योशिया के शासन का मुख्य आकरशन यहुआ की विवस्था की पुस्तक की पुना खोज की जानी थी और वह वही करता था जो यहुआ की धृष्टी में ठीक है और वह अपने पिता दाऊद कीसी चाल चला न तो दाहीनी और मुड़ा न भाईी और मुड़ा राचा योशिया ने राश्रिय पश्चताप के समय का आवान किया उस देश के लोगों को विवस्था पढ़ करके सुनाई गई और लोगों और यहवा के बीच में वाचा बांदी गई कई सुधारों का पालन भी किया गया मंदिर को मुर्ती पूजा की सभी वस्थों से साफ किया गया था और देश में मुर्ती पूजा वाले उंचे स्थानों को द्वस्थ कर दिया गया था योशिया के समय से फसाय का पर फिर से मनाना आरंब हो गया था योशिया इस तरीके से लिखा जाता है इब्रू स्क्रिप्ट में योध उसके बाद में आलेफ है उपर बिंदू है शिन है और शह है देखिए बिंदू का हंडला है उसके बाद में फिर एक बार योध है और उसके नीचे आ की मात्रा और हे वाओ के बाद में बीच में एक ब करता है जीनियालोजी चार्गत अगला विक्ती है यहो याकीम या य एलियाकीम मैं 25 वर्श की आयू में राजा बना था मिस्र के राजा ने उसका नाम इलियाकीम से भदल कर यहो याकीम रख णिया उसने जब यर्मिया की पुस्तक में परमेश्वर की फटकार को सुना तब उसने उसे फार करके आग में डाल दिया आप जो तस्वीर देख रहे हैं कि वो तमतमा जाता है गुस्सा हो जाता है कि उसके विरोध में ऐसी ऐसे बातें कही गई हैं वो बहुत दुष्ट था उसने बाबुल में बंधक बनाए जाने से पहले ग्यारा स साल तक यहुदा में शासन किया था यहु याकीम इस तरीके से लिखा जाता है और इसका उचारन भी बिलकुल वैसा ही है जैसा हम लोग हिंदी में बोल रहे हैं यहु याकीम योद जिसके नीचे दो बिंदू है और हे और वाउ के ऊपर एक बिंदू डली है मतलब ओ की मात रहो गया ये तो की और उसके बाद में फाइनल मेम है तो यहु याकीम और यहु याकीम इस शब्द का अर्थ है यहुदा में जिससे बढ़ाया है यहु याकीम के बाद में है अगला राजा और इनका नाम है यहु याकीन या यकुन्या यहु याकीन राजा यहुदा में म और यहुवा की दृष्टी में उसने बुरा किया यहुयाकिन यरुशलेम में अपने पिता यहुयाकिम का उत्रादिकारी बना लेकिन उसका शासन अल्पकालिक था क्योंकि राजा नवुक अद्नेसर ने यरुशलेम के खिलाफ घेराबंदी की और युवा राजा के साथ राणी मा और शाही अदिकारियों ने बाबुल के सामने आत्मसमर्पन कर दिया था यहुयाकिन के बाबुल में कैद होने के साथ राजा नवुक अद्नेसर ने यहुयाकिन के चाचा सिद्ध किया को सिहासन पर बैठा दिया सिद्धिकिया परमेश्वर और राजा नबुकदनेसर के विरुद विद्रोही था सिद्धिकिया के ग्यारह वर्षों के शासन के बाद येरुशलेम पूरी तरह से नबुकदनेसर के हाथ में हो गया तो यहां से हम देखते हैं तब जीनियोलोजी में दाउद से लेकर यहां तक सब राजा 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 बन कर आए, लेकिन यहां से हट करके अब हम देखेंगे कि परिवर्तन आ जाता है, चलिए इस शब्द को देखते हैं, यकुन्या जो है, यह लिखा कैसे जाता है, योज जिसके नीचे दो सरल यह मतलब न का छोटा उचारन है, योद में आ की मात्रा और ह है, और यकान्या है, थोड़ा सा परिवर्तन है, यकान्या इस प्रकायर का उचारन है, और इसका अर्थ होता है, यहुवा ने जिसे संभाला है, जीनोलोजी में अगला वेक्ती है, शाल्तियल, देखे किस तरीक लामेद के नीचे दो बिंदू, मतलब ल, और फिर उसके बाद में हम देखते हैं, ताव है, और उसके नीचे में, बिंदू मतलब ती, और फिर योद है, आलेफ है, और फिर लामेद, तो इसे पढ़ने की कोशिश करिए, शाल्तियल, तो इसका उचारन हो जाएगा, शाल् कोवा से पूछा है, शाल्तियल के पुत्र जिसने मंदिर के निर्मान में मदद की, जी हाँ, आप जरू बाविल को बहुत अच्छे से जानते हैं, जरू बाविल यहोदा के राजा यहोयाकीन का पोता था, और इस प्रकार दावुद का वंशच था, जरू बाविल का जन्म निर्वासन के दोरान बाविल में हुआ था, राजा कुस्रू द्वित्य द्वारा यहूदिया के बंदूओं को मंदिर के पुनर निर्मान के लिए अपने देश में लोटने के अनुमती दी गई, और उसके बाद ही जरू बाविल ने यहूदा की, भविश्य वक्ता बंदू है, मतलब उच्चारण हुआ ज, उसके बाद में रेश है, और तीन तिर्चे बंदू है, उसके बाद में है बित, आ की मातरा के साथ, फिर से एक बार है बित, आ की मातरा के साथ, और फिर लामेद, इसका उच्चारण हो जाएगा, जरू बाविल, जरू बाविल, और इसका अर्थ होता है बाबेल की बंदुआई में पड़े हुए। जरू बाबेल के बाद में हम देखते हैं अभीहूद। जरू बाबेल का बेटे अभीहूद। हिंदी में भी अभीहूद है और इसे हिब्रू स्क्रिप्ट में इस तरीके से लिखना है। आलेफ है उसके नीचे दो बिंदु और एक डैश उसके बाद में वेत डला है बिंदु है और फिर योद है और हे वाव और एक बिंदु मतलब हू और फिर दालेट तो इसका उचारन हो जाता है अभीहूद। जो बीच में आप योद देख रहे है उसके कारण हल्का सा य का उचारन आ जाता है तो आप ब के इ मात्रा के साथ ही वो य को लेकर बोलेंगे अभीयोद। तो अभीयोद शब्द का अर्थ होता है मेरा पिता महीमा मैं है आप उस शब्द का संदीविच छेद कर सकते हैं अभी यने पिता और यहूदा यहूदा मतलब स्तूती या महीमा आरादना तो मेरा पिता महीमा मैं है ऐसा अर्थ निकलता है उनके बेटे के बारे में देखे है इलिया कीम जिसकेलिए एक और नाम लोग बताते हैं ईलियौजर तो इलिया कीम ये नाम हमें मिलता है और इसे हिबरु स्क्रिप्ड में यह लिखना है आलेफ जिसके नीचे तीन बिंदू डले हैं लामेद है पर बीच उसके नीचे में दो बिंदु हैं खड़ी मतलब उच्छारन, छोटा ल होगा, योध के नीचे, आ की मातरा, यह, इल्या, और फिर उसके बाद में हैं कोफ, बिंदु है मतलब की, और फिर उसके बाद में योध और फाइनल में, तो इसका उच्छारन हो जाएगा, और इस शब्द का अर्थ होता है मेरा परमेश्वर खड़ा करेगा जीनियलोजी में अगला वेक्ति हमको मिलता है अजोर, कुछ लोगों ने इसका नाम अजरिया बताया है बाइबल में हमें अजोर शब्द मिलता है इसे लिखना बहुती सरल है आपने अलेफ लिखा आ की मातरा के साथ उसके बाद में जाइन है और ओ की मातरा जो को लगाने के लिए वाव है जिसके उपर एक बिंदू डला है तो यह हो गया जो और फिर उसके बाद में है रेश तो इसका उच्चारन हो जाएगा आ, जो, र, आजोर और आजोर शब्द का आर्थ होता है एक सहायक तो आज जिन लोगों के नाम हम लोगों ने सीखे हैं उसका स्क्रीन आपको दिखा रहा हूँ हमने देखा आमोन जिसका मतलब है निर्मान करने वाला योशी याहू यहोवा जिसे चंगा करता है उसके बाद में यहो याकीम यहोवा ने जिसे बढ़ाया है उसके बाद है या याकुन्या यहोवा ने जिसे स्थापित किया है शालतियल यहोवा से पूछा है जरू बाबेल बाबेल की बंदुआई में पड़े हुए अभी हूद मेरा पिता महिमा मैं है एलियाकीम मेरा परमेश्वर खड़ा करेगा आजोर एक सहायक मैं कुछ अक्षरों को या शब्दों को जोड़ना चाहता हूँ जैसे कि हाँ है मैंने का क्या होगा देखो भेजेगा और अब इसे मैं पढ़ करके सुनाना चाहूँगा निर्मान करने वाला यहुवा जिसे चंगा करता है हाँ यहुवा ने जिसे बढ़ाया है यहुवा ने जिसे स्थापित किया है यहुवा से मैंने पूछा है कि बाबिल की बंधुवाई में पढ़े हूँ का क्या होगा मेरा पिता महिमा मैं है देखो मेरा परमेश्वर भेजेगा एक सहायत इन नामों को बोलने भर से हमें ऐसा लगता है मानो हम सू समाचार बोल रहे हैं अगली क्लास जो होगी इसमें जीनियोलोजिक अंतरगत हम आखरी क्लास करने वाले हैं और यह कड़ी रुक जाएगी एमानो हम पर जरूर देखियेगा